मिट्टी ने माहा भारत का युद्ध जहला है उसी मिट्टी में पैदा हुआ है एक ऐसा स्टार जिसके चर्चे दुनिया भर में मशूर है तो आईए मिलिये युवराज जी से अरे जी तो लगाना ही पड़ेगा क्योंकि इनकी कीमत करनाल के एक शो में लगभग 9 करोड तक लगाई गई है पर युवराज के उनर करमवीर जी युवराज को अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करते है मतलब मैंने अपने अउलाद की तरह पड़ा है मैं इसको अपने अउलाद से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ और मैं इसको बेचने के बारे में सोची इस है 9 फुट लंबे और करीब 5 फुट 9 इंच उचे युवराज की उम्र है 8 साल और वजन है करीब 1500 किलो यानि एक हैच बैक कार जितना अपनी ब्रीड के ही 3 अवरेज बुल्स के बराबर या कहिए 75 केजी वेट वाले 20 लोगों से भी ज्यादा भारी अब हमारे युवराज युवराज क्यों हैं ये हम आपको बता देते हैं अच्छली युवराज की सीमन की ब्रीडर्स में बहुत देमान है और वो इसके लिए बड़ी से बड़ी कीमत चुकाने को तयार है युवराज के एक बार के सीमन को डाइल्यूट करके 500 डोस तक बनाई जाती हैं जिसका एक डोस 300 रुपए तक पिकता है और पिछली चार सालों में युवराज तेड़ लाख हेल्दी बेबीस के प्राउट डैडी बन चुके हैं और करमवीर जी कहते हैं कि युवराज ने कई लोगों का बिजनस कई गुना बड़ा दिया है अब आप समझ गए होंगे कि मैंने युवराज को क्यों कहा था कि ये विक्की डोनर से भी बड़े डोनर हैं युवराज से पैदा हुई भैसे भी उसकी तरह सूपर बफेलोज हैं जो ओन एन आवरेज डेली 18 से 20 लीटर दूद देती हैं बात तो सही है हेल्दी डैडी के हेल्दी बच्चे यहां लोग अलग अलग जगाओं से इसके बच्चे को खरीदने आते हैं जैसे यह भाई साब दो महिने के बच्चे को लेने आए हैं जिसकी कीमत लगाई गई है ठाई लाक रुपए जानते हैं क्यों इनकी खास्यत इनका बढ़िया कॉलिटी का दूद है, इनका शरीर मजबूत है और ये लंबे समय तक दूद देती है भाई खाते क्या है अपने युबराज और इनकी मेंटेनिंस कैसी होती है देश-विदेश में मशूर युबराज का पर मंद का मेंटेनिंस खर्चा है 25,000 रुपए करमवीर जी के लिए सोने का अंडा देने वाली मुर्गी, I mean बुल युवराज को कई शोज में World's Best Bull के एवाट्स भी मिले है युवराज ना सिर्फ इन्डिया में, बलकि विदेशों में भी बफेलो की नसलों को बहतर बनाने में अपना योगदान दे रहा है भाई ऐसी खूबी वाले युवराज के सामने 9 क्या, 90 करोड की चीजें भी कुर्बान है अपने देश की ऐसी बेश कीमती अमानत को देखकर मेरा दिल तो सिर्फ यही कहता है कि OMG ये मेरा इन्डिया